तो जो आपके एग्जाम में आपकी हिंदी पूछी जाती है वो पूछी जाती है आपके पूरे तीस नंबर की। इस तीस नंबर में से पंद्रह नंबर में आपके गद और पद दो आपके एग्जाम में आपको पैराग्राफ पूछे जाएंगे। जो बाकी के जो पंद्रह नंबर में आपके पूछी जाती है, बाकी के पंद्रह नंबर में पूछे जाते हैं आपके पेडागोजी आपके पूछे जाते हैं। जो पंद्रह नंबर में आपको गद और जो पद पूछे जाएंगे तो उसको कराने का तरीका मैं आपको बता चुका हूं। ऑनलाइन आपको किस तरीके से आपको करने हैं, तो उसको जाकर आप लोग मेरे मॉक टेस्ट जो मैंने आपको करा रखे हैं उसके ऊपर करना, तो वहां पर गद और पद को करने का आपको तरीका पता चल जाएगा। एक वीडियो के अंदर उसको कराने का तरीका भी मैं आपको बता चुका हूं। और पंद्रह नंबर बड़े आसान पंद्रह नंबर आपको है, आपको अपना एक गद को पढ़ना है, पद को पढ़ना है, उसका आंसर फिर आपको देना है। उसके साथ में देखिए ग्रामर आपके एग्जाम में कहीं भी आपको देखने को नहीं मिलती, लेकिन आपको बेसिक ग्रामर जरूर आनी चाहिए। क्या आनी चाहिए आपको? बेसिक ग्रामर जरूर आनी चाहिए आपके CTET के एग्जाम के लिए, ठीक है। तो बेसिक ग्रामर आपको जरूर आनी चाहिए, क्योंकि जो आप लोग पंद्रह नंबर के लिए आप लोग जो गद और पद पढ़ोगे उन्हीं में से आपके क्या है, आपके बेसिक ग्रामर के क्वेश्चन आपको पूछ लिए जाते हैं। अलग से ग्रामर आपको देखने को नहीं मिलती, तो उन्हीं में से आपको ग्रामर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो आपको पैराग्राफ दिया होता है। तो मैंने एक वीडियो बनाई हुई है बेसिक ग्रामर के नाम से, उस एक वीडियो में पूरी बेसिक ग्रामर आपको कंप्लीट कराई हुई है, तो उस पूरी वीडियो को आप लोग देख लेना, आपकी बेसिक ग्रामर आपकी कंप्लीट हो जाएगी। तो ये तो रही आपके पूरे पंद्रह नंबर की बात, जिसमें आपको गद्य और पद यानी दो पैराग्राफ आपको पूछे जाएंगे और उसकी प्रैक्टिस आप लोग जाकर करिए, जो मैंने आपको अपने मॉक टेस्ट दे रखे हैं उसमें आपको सारे पेपर आपको देखने को मिलेंगे। जो बच्चे प्रैक्टिस कर रहे हैं उन्हें पता भी है किस तरीके से है। लेकिन जो बाकी के जो पंद्रह नंबर है जिसमें आपको पूछी जाती है आपकी पेडागोजी पूछी जाती है। क्या पूछी जाती है? आपकी पेडागोजी, जिसके अंदर आपको पूछी जाती है। अब देखिए, इससे पहले जो आपका ऑफलाइन एग्जाम होता था, इतनी आसान पेडागोजी, सबसे आसान जो सब्जेक्ट पूछा जाता था वो आपका हिंदी का पूछा जाता था। गिने चुने आपके टॉपिक पूछे जाते थे, मैं एक मैराथन क्लास बना के डालता था, उससे बाहर आपका CTET का एग्जाम आपका देखने को नहीं मिलता था जो आपकी हिंदी पूछी जाती थी। बट जो पिछली बार आपका जो ऑनलाइन एग्जाम हुआ, उस उस ऑनलाइन एग्जाम के अंदर वो टॉपिक तो आपका है, नो डाउट वो टॉपिक आप, आपका है, बट जो हिंदी की जो लैंग्वेज आई वो लैंग्वेज आपकी स्टैंडर्ड आपकी पूछी गई। कुछ जो क्वेश्चन के जो वर्ड्स थे तो वो वर्ड आपके कुछ डिफिकल्ट से आपके बच्चों को देखने लगे, ठीक है। बेसिकली डिफिकल्ट नहीं थे, कुछ नए वर्ड आपको देखने के लगे, देखने को मिले। तो जो आज की महामैराथन क्लास होने वाली है, आज की महामैराथन क्लास के अंदर मैं उन टॉपिक को आपको कराऊंगा जो बार बार आपके CTET के एग्जाम में आपकी हिंदी के अंदर आपको देखने को मिलते हैं, वो आज की मैराथन क्लास के अंदर मैं आपको कराऊंगा। उसके अलावा जो कुछ नए वर्ड आपको देखने को मिले, जो कुछ नए वर्ड आपको देखने को मिले, वो वर्ड आज की वीडियो के अंदर मैं आपको कराऊंगा और उसके साथ में उनसे रिलेटेड क्वेश्चन आंसर मैं आज की वीडियो के अंदर आपको कराऊंगा। तो ये सब चीजें आज की मैराथन क्लास, महामैराथन क्लास के अंदर मैं आप लोगों के लिए कराने वाला हूं, जिससे आपकी पेडागोजी हिंदी वाली आज आपकी लगभग आपकी कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। और पैराग्राफ वाली तो आप लोग खुद आप लोग सोल्व कर लोगे, क्योंकि पैराग्राफ पढ़ना है फिर आंसर उसका आप लोगों को लगा देना है, ठीक है। तो ये, और आज हिंदी को खत्म कर देते हैं, तो जितना भी टाइम आज इसमें लगता है आज हिंदी को खत्म कर देते हैं, और यही हिंदी आपके एग्जाम में भी आपको देखने को मिलेगी। जब एग्जाम में क्वेश्चन सोल्व करोगे तो यही चीजें आपको एग्जाम में भी आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। उसके अलावा आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि अभी बाकी की और मैराथन क्लास भी आप लोगों के लिए आने वाली है, तो वो मैराथन क्लास भी आपको मिलते रहे, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। इससे पहले सीडीपी की मैराथन क्लास मैं आप लोगों के लिए ले चुका हूं, ईवीएस की मैराथन क्लास ले चुका हूं, जिसमें मैंने आपको एनसीईआरटी की अलग कराई थी और जिसमें मैंने आपको पेडागोजी की अलग कराई थी, ठीक है। उसके अलावा एक संपूर्ण पेडागोजी के नाम से अलग मैराथन क्लास ले चुका हूं और उसके अलावा मैथ्स पेडागोजी की अलग मैराथन क्लास ले चुका हूं। आप लोग यूट्यूब पर सर्च मारिए CDP marathon class by Sachin sir, CD EVS marathon class by Sachin sir, maths marathon class by Sachin sir, संपूर्ण marathon class by Sachin sir, सभी का नाम लिखकर marathon class by Sachin sir मेरा नाम डालिए, मेरी मैराथन क्लास आ जाएगी, उनको आप लोग देखिए, ठीक है। और बाकी की मैराथन क्लास भी आप लोगों के लिए आने वाली है, जैसे संस्कृत की आएगी, इंग्लिश की आएगी, सोशल साइंस आएगी, मैथ्स के न्यूमेरिकल की भी आएगी, वो भी आपको देखने को मिल जाएगी। और उसके अलावा देखिए जितना प्रैक्टिस आप लोग एग्जाम के ऊपर, इसमें करोगे मॉक टेस्ट के ऊपर, उतना ही फायदा आप लोगों को देखने को मिलेगा, क्योंकि बच्चे प्रैक्टिस कर रहे हैं और ऑनलाइन के अंदर वरना बच्चों को दिक्कत देखने को मिलती है। चाहे आपका पेपर फर्स्ट हो, चाहे आपका पेपर सेकंड हो, चाहे आपकी कोई भी लैंग्वेज हो, तो मेरी वेबसाइट के ऊपर जाना, Sachin academy डॉट कॉम लिखना, उसके बाद मेरी वेबसाइट खुलकर आ जाएगी, उस पर जाकर आप लोग मॉक टेस्ट प्रैक्टिस करिए, जी भर के प्रैक्टिस करिए, क्योंकि ये आपको बेनिफिट देगा आपके एग्जाम के अंदर, जब आपको सेम पैटर्न आपको देखने को मिलेगा और जब आप लोग कहोगे कि वाकई में सर ऐसा ही पैटर्न है जैसा सेम आपका सीबीएसई वाला आपका पैटर्न आपको देखने को मिलता है। अब देखिए।